Assalam O Allaikum guys, welcome back to another video. Hope you guys are all well. So guys, आज की वीडियो में मैं आपको payoneer account क्रिएट करने का मेथड शेयर करने वाला हूं, जो कि कुछ सब्सक्राइबर्स की डिमांड भी थी। और अगर आपकी साइट ezoic के ऊपर अप्रूव है और आप उसके ऊपर अर्निंग लेना चाहते हैं तो आप payoneer के थ्रू ईजिली अर्निंग ले सकते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा कम टैक्स लगता है और आपकी पेमेंट जैज़ कैश में भी विड्रा हो जाती है। और जैज़ कैश payoneer को भी सपोर्ट करता है और payoneer सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, इंडिया में भी आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा कम टैक्स लगता है। अब मैं आपको इसका कंप्लीट मेथड शेयर करता हूं कि आपने इसको कैसे सेटअप करना है। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। और गाइज, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको वर्डप्रेस पे शिफ्ट होना है और आपके पास एक अच्छी होस्टिंग नहीं है तो हम होस्टिंगर की होस्टिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा मिनिमम है। फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में आप वर्डप्रेस पे शिफ्ट हो सकते हैं और आप भी प्रोफेशनल वेबसाइट बना के अर्निंग कर सकते हैं। और वर्डप्रेस पे साइट्स बहुत जल्दी अप्रूवल भी हो जाती हैं। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी रिसेंटली न्यू होस्टिंग एक और बाय की है तो आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइज, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी payoneer का अकाउंट ओपन किया हुआ है। आप अपना अकाउंट वेबसाइट के थ्रू भी क्रिएट कर सकते हैं और payoneer की एप्लीकेशन है जिसको आप प्ले स्टोर में भी इंस्टॉल करके वहाँ से भी आप payoneer account क्रिएट कर सकते हैं। सिंपल से स्टेप्स हैं, सेम आपने प्रोसेस को फॉलो करना है। तो गाइज, payoneer पर आने के बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर का ऑप्शन मिल रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है। देन गाइज, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है choose the right Payoneer account type for your business needs. तो आप इनमें से कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल सिलेक्ट कर लेता हूँ आईटी एंड कंसल्टिंग। आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है I am just getting started, आपने जीरो डॉलर यहाँ पे सिलेक्ट करना है। देन गाइज, यहाँ पे आपको रजिस्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। अब गाइज, यहाँ पे आपको इस टाइप का फॉर्म फिल करना है, जो कि सेम मेथड्स आपने इसमें फॉलो करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपसे पूछ रहा है select your type of businesses, आपने यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है। Please fill in the fields in English characters only, तो आपने यहाँ पे फॉर्म इंग्लिश में ही फिलअप करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपसे फर्स्ट नेम पूछ रहा है, देन आपसे लास्ट नेम पूछ रहा है, उसके बाद आपने यहाँ पे ईमेल एड्रेस देना है, देन अगेन ईमेल एड्रेस देना है, उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ देनी है। एक बात आपको बता दूं कि यहाँ पे आप जो भी ऑप्शन सेलेक्ट कर रहे हैं आपने रियल ऑप्शंस यहाँ पे सिलेक्ट करने हैं, जिसमें आपने रियल नेम ऐड करना है, रियल डेट ऑफ बर्थ वगैरह ऐड करनी है, ताकि अगर आपके अकाउंट को कोई भी इशू होता है तो आप उसको ईजिली वेरीफाई करवा सकें अपने सी एन आई सी या आई डी कार्ड के थ्रू। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अपना नेम ऐड कर लेना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपने अपनी जीमेल ऐड करनी है, अगेन यहाँ पे ईमेल पेस्ट कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछ रहा है डेट ऑफ बर्थ, तो अब आपने यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ ऐड करनी है। अब यहाँ पे आपने नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देन आपको अगेन फॉर्म मिल जाएगा जिसमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स लिखनी है। तो यहाँ पे अब आपने स्ट्रीट नंबर ऐड करना है, कंट्री सेलेक्ट करना है, उसके बाद एड्रेस ऐड करना है, देन आपने सिटी ऐड करना है और पोस्टल कोड। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले फिलअप कर लेता हूँ। कंट्री आपने यहाँ पे अपना सिलेक्ट कर लेना, जैसे कि यहाँ पे ऑलरेडी पाकिस्तान सेलेक्ट हुआ हुआ है। अब यहाँ पे आपने स्ट्रीट एंड नंबर ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे स्ट्रीट नंबर वगैरह सब फिलअप कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आपने अपना नंबर ऐड करना है। अब आपने यहाँ पे वेरीफाई कर लेना अपना फ़ोन नंबर। आपके फ़ोन नंबर पे आपको कोड रिसीव होगा, वो कोड यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना है। सेंड कोड पर क्लिक करेंगे, आपको कोड जो है रिसीव हो जाएगा। कोड रिसीव होने के बाद यहाँ पे अब आपने कोड पेस्ट कर देना है। कोड ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, आपने नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। उससे पहले गाइज यहाँ पे आपने अपनी इन्फॉर्मेशन जो है सारी फिलअप कर लेनी है। देन आपने यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। सेकंड लास्ट ऑप्शन मिल रहा है सिक्योरिटी डिटेल्स। अब आपने इसके अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल अपना पासवर्ड ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे री एंटर पासवर्ड मिल रहा है, इसमें भी आपने सेम पासवर्ड ऐड करना है। देन आपने सिक्योरिटी क्वेश्चंस यहाँ पे दे लेने हैं। उसके बाद आपने अपने आईडी कार्ड की डिटेल्स देनी है, जिसमें आपने अपना सीएनआईसी कार्ड यहाँ पे लाजमी ऐड करना है, तब भी यहाँ पे आप वेरीफाई करवा सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड ऐड कर लेता हूँ। अब आपने सिक्योरिटी क्वेश्चंस ऐड करने हैं, तो इसमें से आप कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। अब आपने अपनी सीएनआईसी डिटेल्स यहाँ पे ऐड करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपने कंट्री अपना सिलेक्ट करना है। कंट्री आपने ऐड करने के बाद आईडी टाइप ऐड करनी है, जो कि नेशनल आईडी आप ऐड कर सकते हैं या ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट। तो आपने यहाँ पे नेशनल आईडी सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपने आईडी कार्ड नंबर ऐड करना है। इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करने के बाद देन गाइज यहाँ पे आपने नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे गाइज यहाँ पे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, आपको यहाँ पे शो होता है please enter your first name in local language. तो ये आपके एरर बार बार शो करेगा, तो आपने इसको कैसे फिक्स करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज यहाँ पे जो आपके ऑप्शंस आ रहे हैं, आपने इसमें उर्दू लैंग्वेज के अंदर या हिंदी लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करना है। ट्रांसलेट करके यहाँ पे अपना नेम ऐड करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपने गूगल ट्रांसलेटर ओपन कर लेना है। गूगल ट्रांसलेटर ओपन करने के बाद आप यहाँ पे अपना फुल नेम ऐड करें। फुल नेम ऐड करने के बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ पे आपके उर्दू लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट हो जाएगा या फिर हिंदी लैंग्वेज के अंदर या किसी और लैंग्वेज के अंदर आप इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं। आपने इसको लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर लेना है। देन आपने क्या करना है, यहाँ से फर्स्ट नेम कॉपी करना है और यहाँ पे आपने इसकी जगह पे पेस्ट कर देना है। देन आपने सेकंड नेम यहाँ से कॉपी करना है और इसी तरह आपने सेकंड बॉक्स के अंदर इसको पेस्ट कर देना है। आपने इसके अंदर इंग्लिश के अंदर ऐड नहीं करना है, अपनी लोकल लैंग्वेज के अंदर नेम ऐड करना है। देन आप यहाँ पे गाइज नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये आपके नेक्स्ट पर क्लिक हो जाएगा और इसी तरह आपका ये साइन अप हो जाएगा। तो ये सिंपल सा मेथड है, इसको आपने लाजमी फॉलो करना है, जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है और उनको बार बार यही एरर शो कर रहा होता है। तो इस तरह आप इसको फिक्स कर सकते हैं। देन आपके यहाँ पे लास्ट ऑप्शन आ रहा है जिसके अंदर पर्सनल अकाउंट आपने सेलेक्ट करना है।
देन आपने बैंक कंट्री सेलेक्ट करना है, तो कंट्री आपने यहाँ पे अपना ऐड कर लेना है। उसके बाद आप करेंसी ऐड कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे PKR select कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे आपने अपनी बैंक डिटेल देनी है जिसमें बैंक का नेम ऐड कर सकते हैं। देन यहाँ पे आपने अकाउंट होल्डर नेम ऐड करना है। उसके बाद IBN नंबर वगैरह आपने ऐड कर लेना है। देन गाइज यहाँ पे आपने CNIC ऐड करना है। उसके बाद नेशनल आईडी कार्ड नंबर यहाँ पे ऐड कर लेना है और IBN नंबर आपका जो अकाउंट नंबर होता है वो यहाँ पे आपने पेस्ट करना है। देन आपने यहाँ पे I agree पर क्लिक करके आपने सबमिट पर क्लिक कर देना है। आपका अकाउंट जो है यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। IBN नंबर के बारे में बता दूं जो कि आपका बैंक अकाउंट नंबर होता है, तो यहाँ पे आपने वही नंबर ऐड करना है। देन आप यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करेंगे, ये आपके वेरीफाई हो जाएगा। तो ये सिंपल से स्टेप्स हैं, इन सभी को आप फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको हेल्प मिल गई होगी। अगर आपको इस ऑप्शन के बाद भी नहीं समझ आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको मजीद इसके बारे में गाइड कर दूंगा। कैसे ezoic की पेमेंट्स आप payoneer के अंदर रिसीव कर सकते हैं वो भी आने वाली नेक्स्ट वीडियोस के अंदर आपको मैं शेयर करूंगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन प्रेस कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।